अस्सलाम वालेकुम I hope you are all doing good. आजकल सबसे ज़्यादा मार्केट में जो डिग्री इन है और जिसकी तरफ स्टूडेंट्स का सबसे ज़्यादा टेंडेंसी है, वो computer science की डिग्रीज़ हैं। चाहे वो software engineering हो, चाहे वो बी एस cs हो, bs it हो, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हो, डाटा साइंस की हो, साइबर सिक्योरिटी की हो, यानी इस तरीके की जितनी भी डिग्रीज़ हैं जिनका रिलेटेड कंप्यूटर्स के रिलेटेड है, वो बड़ी मार्केट में इन है। और यूनिवर्सिटीज़ में जो एडमिशन्स की तादाद है वो इन डिपार्टमेंट्स में सबसे ज़्यादा है और ज़्यादा रैपिडली तौर पर इन चीज़ों में जो दाखिले हैं वो हो रहे हैं। कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स की इसमें दाखिले की जो वजह है वो ये होती है कि स्टूडेंट्स आजकल Online Earning में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं और स्टूडेंट्स का ये ख्याल होता है कि जो cs की डिग्री है वो उनको शायद ऑनलाइन के फील्ड में, यानी वो मुस्तकबिल का जो आने वाला दौर है वो Online Earning का ही दौर होगा। बिलाशुबा आजकल भी बहुत ज़्यादा Online Earning इन है, लेकिन मुस्तकबिल में तो इससे भी ज़्यादा चीज़ें ऑनलाइन ही की तरफ डाइवर्ट होंगी। तो क्या इस बात में कितनी सच्चाई है कि जो cs की डिग्री है वो आप लोगों को Online Earning में हेल्प आउट करेगी? बेसिकली तौर पर इस वीडियो का बनाने का मकसद यही है कि आप स्टूडेंट्स को टोटली प्योर जो हकीकत है उसके मुताबिक गाइडेंस दी जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर सवालात आते हैं कि सर हम cs में इसलिए आना चाहते हैं कि हम मुस्तकबिल में Online Earning की तरफ जाना चाहते हैं। तो बेसिकली ये जितने भी स्टूडेंट्स जिनके cs की डिग्री का जो मुस्तकबिल है वो उसको Online Earning में देखते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। इसके अलावा cs के क्या क्या स्कोप हैं उनके मुतल्लिक ये वीडियो नहीं है। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ हम computer science की डिग्री का जो तल्लुक Online Earning की तरफ है वो देखेंगे। बाकी अगर आपको एंड तक वीडियो अच्छी लगी और आपको इसमें से चीज़ें अच्छी सीखने को मिली, then video को आपने लाइक करना और चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना। चैनल आप आजकल सब्सक्राइब नहीं कर रहे। चले हैं चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जैसे कि आज़ाद चाय वाला और इस तरीके के और बहुत सारे लोग हैं, वो आपको ये कहते हैं कि आप डिग्री ना करो बल्कि आप डायरेक्टली किसी स्किल्स की तरफ आओ और स्किल सीखो और आपके वो Online Earning में बड़ी हेल्प आउट करेगी। अब इस बात को सुनने के बाद आप बहुत सारे स्टूडेंट्स बात को लेकर कंफ्यूज भी होते हैं और ये किसी हद तक बात ठीक भी है वैसे कि स्किल्स का होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे इस बात को लेकर कंफ्यूज होते हैं कि डिग्री को फिर किधर लेके जाएं। डिग्री भी बहुत ज़्यादा चीज़ें ज़रूरी समझी जाती हैं हमारी सोसाइटी में, डिग्री को लेकर भी बहुत ज़्यादा चीज़ें मौजूद हैं और हकीकत में तालीम का एक अपना अलहदा से स्कोप और अलहदा से कुछ चीज़ें वहाँ पे मौजूद होती हैं जिनको हम सबको एक्सेप्ट करना चाहिए। तालीम कभी भी बुरी नहीं होती। तो हम ये अगर कहें कि डिग्री को आप छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ स्किल्स की तरफ चले जाएं तो ये बात किन बच्चों के लिए है और डिग्री आप लोगों को कितना हेल्प आउट करती है स्किल्स सीखने के लिए। अब जिस तरीके से लोगों की एंट्री हो रही है cs डिपार्टमेंट में, नो डाउट पिछले दो तीन साल से काफ़ी ज़्यादा टेंडेंसी है, लेकिन इस साल से तो टेंडेंसी का जो लेवल है वो नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गई है। यानी कि यूनिवर्सिटीज़ के बाकी जितने भी डिपार्टमेंट के साथ अगर उनके cs डिपार्टमेंट के साथ कंपैरिजन करवाएं तो cs डिपार्टमेंट्स में जो एप्लीकेशन की तादाद है वो कहीं ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू बाकी डिपार्टमेंट से। और इसकी बड़ी वजह वही है जो मैंने आपको बताया कि Online Earning की बहुत ज़्यादा आजकल रुझान है।
लेकिन क्या cs की डिग्री आपको हेल्प आउट करेगी Online Earning में? तो इसका जवाब ये है कि करेगी भी और नहीं भी करेगी। जैसे कि पाकिस्तान की जितनी भी अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, इवन दो जिनमें कॉमसेट है, फास्ट यूनिवर्सिटी है, या और भी इस तरीके से कंप्यूटर के रिलेटेड जो स्पेशली बनाई ही कंप्यूटर्स के लिए यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी इस डिग्री के लिए, वहाँ भी आप लोगों को Online Earning सिखाने के तरीके तो वहाँ पे नहीं बताए जाते, और ना ही Online Earning के लिए एक स्पेशल स्किल्स होती हैं, यानी हर फील्ड की एक अलहदा स्किल्स हैं। जैसे कि आपने एस ई ओ सीखने हैं तो वो आपको यूनिवर्सिटी नहीं सिखाएगी, अगर आपने वहाँ पर गूगल एडसेंस के कोर्सेज़ करने हैं तो वो आपको यूनिवर्सिटी नहीं सिखाती, यूट्यूब के कोर्सेज़ करने हैं तो यूनिवर्सिटीज़ में नहीं होते। इसी तरीके से बाकी जितने भी कंप्यूटर के रिलेटेड जो Online Earning के रिलेटेड चीज़ें हैं वो आपको किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं सिखाई जाती। लेकिन यूनिवर्सिटी में जो चीज़ें आप लोगों को सिखाई जाती हैं वो थ्योरेटिकल स्टडीज़ होती है। आप कंप्यूटर की बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीख जाते हो जो शायद जो बच्चे Online Earning करते हैं उनके पास भी वो स्किल्स नहीं होती। लेकिन क्या वो स्किल्स आपके कहीं काम भी आती हैं कि नहीं आती? जैसे आपने कोडिंग सीख ली है, आपको सी प्लस प्लस आ गई है, या और इस तरीके की बहुत सारी स्किल्स कंप्यूटर के लोग सीख लेते हैं। तो पहली बात तो ये कि इन तमाम स्किल्स का कहीं ना कहीं जो इनरोलमेंट है वो हमेशा रहती है। एक वो बंदा जो साइंस स्टूडेंट है, एक इंजीनियर है, या एक डॉक्टर है, या एक मेडिकल फील्ड का बंदा है, वो कभी भी अगर ऑनलाइन फील्ड में या Online Earning के फील्ड में आएगा तो वो कभी भी उतने अच्छे से चीज़ों को नहीं समझ सकता एज़ सून एज़ पॉसिबल जितना कि आपके पास cs का बंदा समझ सकता है, क्योंकि उसकी जो वाकफ़ियत होगी कंप्यूटर के साथ वो बहुत बेहतर होगी एज़ कंपेयर टू जो cs का बंदा नहीं है। तो लिहाजा जो आपने वो चार साल इन्वेस्ट करने होते हैं cs के डिपार्टमेंट में, आप उन चार सालों में इस काबिल तो नहीं होते कि आप Online Earning करना शुरू कर दें, मास वाई कि आप सेपरेट से उसके लिए ट्राई करें, अलहदा से कोशिश करें। अलहदा से कोशिश करने के क्या क्या तरीके हैं वो भी मैं आप लोगों को ज़रा एक्सप्लेन करता हूँ। लेकिन मेरा बताने का मकसद ये है कि आप कंप्यूटर की डिग्री आपकी हेल्प आउट तो ज़रूर करती है, लेकिन आपको उस रास्ते पर ला के नहीं छोड़ती जहाँ से आपने पैसे जनरेट करने हैं। पैसे जनरेट करने के लिए आप लोगों को और रास्तों पर जाना पड़ेगा। आजकल इसी वजह से पाकिस्तान में और इवन दो पूरी दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग जो cs के बंदे भी नहीं हैं, जिनके पास computer science की डिग्री भी नहीं है, लेकिन उनके पास कोई ख़ास किस्म की स्किल्स हैं जिनकी मार्केट में वैल्यू है और वो उनको सेल कर रहे हैं इंटरनेट पर आकर। इसी तरीके से पाकिस्तान में बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनके cs करते दौरान उनकी भी कुछ ऐसी स्किल्स आ जाती हैं जो काफ़ी ज़्यादा हद तक मार्केट में इन होती हैं और उनको सेल करें तो काफ़ी ज़्यादा पैसे अर्न कर सकते हैं। लेकिन वो मार्केटिंग करनी नहीं आती, उनको सेल ही करनी नहीं आती, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ आपको सेल करने नहीं सिखाएगी कि आपने अपनी स्किल्स को कैसे सेल करना है। उसके लिए आपको मुतलका बंदे के पास जाना पड़ेगा जो ऑलरेडी इसमें एक्सपीरियंस रखता होगा। उसके कोर्सेज आपको सीखने पड़ेंगे, साफ ज़ाहिर आपको उसको अलहदा से पैसे देने पड़ेंगे। पाकिस्तान में फ्री तो कुछ नहीं है और होना भी नहीं चाहिए, चूँकि जिस बंदे ने मेहनत की है, एक्सपीरियंस से चीज़ें हासिल की हैं, उसका हक भी बनता है कि वो अपनी चीज़ों को सेल आउट करे। इस पर कोई हमारी बहस भी नहीं है। लेकिन बहुत सारे खुदा के ऐसे बंदे भी मौजूद हैं जो अपनी स्किल्स को, बहुत सारी ऐसी चीज़ों को यूट्यूब के ऊपर कोर्सेज़ बनाकर फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए छोड़ दी है।
तो जो बंदे cs की डिग्री के दौरान वो तमाम चीज़ें साथ साथ करते रहते हैं, वो नो डाउट cs की डिग्री और Online Earning एक अच्छा मैचअप बन जाता है। लेकिन अगर आप ये कहें कि आपने एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं पुट करनी, एक्स्ट्रा कोर्सेज़ नहीं सीखने, एक्स्ट्रा स्किल्स हासिल नहीं करनी, देन आप cs की डिग्री से बिल्कुल भी पैसे अर्न नहीं कर सकते ऑनलाइन। इसकी वाज़ेह मिसाल मैं आप लोगों को ये देता हूँ कि आपकी यूनिवर्सिटीज़ में जो प्रोफेसर्स पढ़ाते हैं वो cs के प्रोफेसर्स होते हैं। आपने तो अभी बैचलर किया है, उन्होंने वहाँ पे मास्टर और पीएचडी कर रखी होती है, तो वो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाने क्यों आते हैं? तो वो यूनिवर्सिटीज़ पढ़ाने ना आए, वो घर बैठ के Online Earning करें और करोड़ों पैसे कमाएँ। उनको क्या ज़रूरत है कि वो यूनिवर्सिटीज़ में आकर वो इतनी लंबी और हैक्टिक किस्म की वो जॉब होती है यूनिवर्सिटीज़ की जो वो करते हैं, तो उनको बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। उनको घर बैठ के Online Earning करनी चाहिए। अगर cs की डिग्री ही आप लोगों का Online Earning जॉब्स के साथ इतना गहरा तल्लुक तो है, लेकिन अगर सिर्फ़ और सिर्फ cs की डिग्री होगी, आप सिर्फ किताबों तक बातें करेंगे या आप सिर्फ वो टिपिकल किस्म की एजुकेशन हासिल करेंगे, तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में वो चीज़ें हासिल नहीं कर पाओगे। ये सिर्फ़ और सिर्फ मैं बात कर रहा हूँ इनकी Online Earning के साथ। हाँ, बाकी पाकिस्तान में जो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ से आपके पास वो स्किल्स आती हैं जो आपको मार्केट में वैसे फ़िज़िकल जॉब्स दिलवाने में बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करती हैं। वो फ़िज़िकल जॉब्स की मैं बात नहीं कर रहा, मेरी मकसद सिर्फ़ और सिर्फ Online Earning है, जिनकी बात बात बच्चे बातें पूछते हैं कि हम घर बैठ के या ड्यूरिंग अपने डिग्री के हम Online Earning करेंगे। उसके लिए स्पेशल आपको किसी स्पेशल बंदे के पास जाना पड़ेगा, उसको जनाब आला आपको पैसे देने पड़ेंगे, देन ही वो आपको अपनी सर्विसेज देगा। लेकिन अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि बहुत सारे बच्चों के फिर ये सवालात होते हैं कि सर हमने फिर cs की डिग्री में ही क्यों इतने पैसे इन्वेस्ट करने हैं, क्योंकि लाखों रुपए लगते हैं, तो वही हम किसी और बंदे के पास जाकर स्किल्स बाय कर लेते हैं। तो ये भी एक बात उन बच्चों के लिए ठीक है जो बच्चों के घर के हालात इतने अच्छे नहीं हैं, उनको डिग्री फिर एट the and कुछ नहीं देगी। वो चाहते हैं तो अगर उनके पास कम पैसे हैं कि उन्होंने एक ही तरफ लगाने हैं, तो बजाय ये कि वो यूनिवर्सिटीज़ की टिपिकल किस्म की एजुकेशन हासिल करें, अगर वो इंटरेस्ट रखते हैं सिर्फ़ और सिर्फ Online Earning में और उनका मुस्तकबिल सिर्फ़ और सिर्फ Online Earning में ही है और वो देखते हैं कि हमने Online Earning में ही जाना है, तो उनको बिल्कुल ये फ़ैसला करना चाहिए कि बाकायदा उनको किसी और बंदे के पास जाकर उनसे वो स्किल्स सीखनी चाहिए, रैदर देन कि वो यूनिवर्सिटी में जाकर टिपिकल किस्म की एजुकेशन हासिल करके आएँ। क्योंकि पाकिस्तान में अगर आप देखें तो इतनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, इतने कॉलेजेस हैं जो cs की डिग्री दे रहे हैं, तो ये बंदे बहुत ज़्यादा हैं, फिज़िकल जॉब्स जो हैं वो बहुत कम लोगों को ही मिलेंगी और Online Earning ही ज़्यादा सोर्स रहेगा इनकम का। तो ये फ़ैसला आप लोगों ने करना है। अगर आपकी जेब इजाज़त देती है तो cs की डिग्री हासिल ज़रूर करो, लेकिन उसके साथ आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ेगी। अगर आपकी जेब इजाज़त नहीं देती और सिर्फ़ और सिर्फ Online Earning करने के लिए आपने cs की डिग्री करनी है तो बिल्कुल ना करो, आपको स्किल्स हासिल करो। बहुत सारी स्किल्स हैं और आपको बहुत अच्छे अच्छे पाकिस्तान में ट्यूटर मौजूद हैं, यूट्यूब के ऊपर भी मौजूद हैं और वैसे भी मौजूद हैं। आप उनसे कंटेक्ट करो और आप लोगों को वो चीज़ें बताएंगे और आप सीखोगे। और खुदारा Online Earning के नाम के ऊपर ये जो बगैर स्किल्स के, बगैर एक्सपीरियंस के आप लोगों को आके ये लालच दिखाते हैं कि आएँ हम आपके साथ करें, ये रेफ़र कोड आगे रेफ़र करें, ये कोर्स है आगे सेल करें, मार्केट में रोज़ नया से नया फ्रॉड आ रहा है। इनके पीछे न लगें, ये कोई आपको दूर तक नहीं लेके जा सकते। अगर आप इनमें से कोई लाख दो लाख रुपए एट द मोमेंट कमा भी लेंगे किसी गलत तरीके से तो वो आपको फर्दर कहीं फ़ायदा नहीं देगा, बल्कि नुकसान ही पहुँचाएगा। तो लिहाजा एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है, स्किल्स भी होना ज़रूरी है और ये एक्सपीरियंस तो वक्त के साथ साथ आता है। तो सबसे पहले स्किल सीखें, स्किल होना बहुत ज़रूरी है, स्किल ही आपको ज़िंदगी में कामयाब करवाएगी। लेकिन इसका मकसद ये बिल्कुल नहीं है कि आप तालीम को पीछे छोड़ दें। अगर जो बंदे के पास पैसे हैं, वो पॉकेट उसकी इजाज़त देती है, उसको तालीम भी साथ हासिल करनी चाहिए, वो भी उसके काम आती है। हाँ अलबत्ता जिसके पास पैसे नहीं हैं इतने ज़्यादा, उसने एक ही रास्ता चूज़ करना है, तो अगर वो सिर्फ और सिर्फ Online Earning के फील्ड में आना चाहता है, देन वो सिर्फ स्किल सीखे। आई होप कि आपको चीज़ें कुछ क्लियर होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे साथ बात करना चाहते हैं, मेरे साथ कंटेक्ट करना चाहते हैं, कॉल बुक करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप इंस्टाग्राम पे आएँ, वहाँ पे डीएम करें, वहाँ पे आपको हमारे इंस्टाग्राम के जो यूज़र्स चलाने वाले लोग हैं वो आपको बता देंगे। Thank you.